हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 4 Determinant का एग्जांपल नंबर 18 देखते हैं क्या है। Find the equation of the line joining this and this. दो पॉइंट दे रखे हैं, इनको ज्वाइन करने वाली लाइन की इक्वेशन निकालनी है using determinant. And find k if D of k zero is a point such that area of triangle ABD is 3 square unit. यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें दे रखा है 3 स्क्वायर यूनिट, उसकी हेल्प से हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। तो देखते हैं किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले मान लेते हैं लेट, कोई भी पॉइंट मान लिया हमने, ए और बी दे रखा है, तो यहाँ पे पी पॉइंट मान लिया हमने, जिसके कोऑर्डिनेट क्या है x y on A B. ठीक है, अब एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, area of A B P किसके इक्वल होगा बच्चों, जीरो के इक्वल होगा। ध्यान से देखो, ये कोई ए बी लाइन है, इसके ऊपर कोई पी पॉइंट है, तो इसका एरिया कितना हुआ, तीन पॉइंट से जो ट्रायंगल बनेगी, ट्रायंगल तो पॉसिबल ही नहीं है यहाँ पे, अगर तीनों एक लाइन पे हैं तो एरिया उसका क्या हो जाएगा, जीरो। बस वही लगाना है हमें फॉर्मूला। तो one by two into vertices देखो यहाँ पे जीरो जीरो है, फिर वन थ्री है, और फिर हमारे क्या है एक्स वाई है। आप इनको कैसे भी ले सकते हो, ऊपर नीचे कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये वन वन वन, इसको सिंप्लीफाई कर लो तो वन बाय टू इंटू ये कट गया, ये कट गया, यहाँ पे वो करेंगे हम बस इवेलुएट, वन इंटू ये कट गया, ये कट गया, वाई की वन से मल्टीप्लाई वाई माइनस में थ्री की एक्स से मल्टीप्लाई थ्री एक्स। तो क्या आया आंसर यहाँ पे, इसको इक्वल टू जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या आ गया, टू की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, तो y minus three x equal to zero, तो y is equal to क्या आ गया थ्री एक्स। तो y की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, x की थ्राइस होगी। अब हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है ABD का, D point ये दे रखे हैं, area of triangle ABD कैसे निकलेगा, वन बाई टू इंटू यहाँ पे वन कोऑर्डिनेट ले लेंगे वन थ्री वन, आगे पीछे कैसे भी ले लो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये जीरो जीरो वन और इसके कोऑर्डिनेट क्या है के जीरो और वन। ये हमारा कितना होना चाहिए थ्री स्क्वायर यूनिट कह रखा है ना उसने, तो इसको सिंप्लीफाई कर लो तो वन बाय टू इंटू इस पे एक्सपेंड करेंगे तो वन इंटू ये कट गया, ये कट गया, वन की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, जीरो की ये जीरो माइनस जीरो हो गया भाई। फिर माइनस थ्री इंटू ये कट गया, ये कट गया, वन की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, के की वन से मल्टीप्लाई के, ये माइनस का के। फिर करेंगे हम यहाँ पे वन से तो प्लस का वन इंटू ये कट गया, ये कट गया, ये भी जीरो हो जाएगा, is equal to किसके है थ्री स्क्वायर यूनिट के। सिंप्लीफाई करो, थ्री टू जा सिक्स हो गया, यहाँ पे थ्री के is equal to क्या हो गया सिक्स, और के is equal to क्या आ गया हमारा सिक्स बाय थ्री और थ्री टू जा सिक्स। अब मॉडुलस होता है यहाँ पे, तो एरिया जो के की वैल्यू है यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पॉसिबल हो सकती हैं, प्लस माइनस टू।
दोनों पॉसिबल वैल्यूज पे हमारा एरिया क्या आएगा, थ्री स्क्वायर यूनिट आएगा। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। Thank you students for watching NexaClasses video.